कैसे हो दोस्तों? आज Ishwar आपको फिर से Technical katta पे इंग्लिश सीखने का आसान तरीका बताने वाला है, जो कि हर किसी को इंग्लिश सीखना होता है, हर किसी को इंग्लिश बोलना होता है, राइट ना। हर किसी को इंग्लिश लिखना लिखते आनी चाहिए, हर किसी को लगता है। तो चलिए दोस्तों, हम आज जल्दी जल्दी आपको बताएंगे आज की video में कि इंग्लिश हम कैसे सीख सकते हैं। So how to learn English, how to learn English, right ना। तो इंग्लिश हम कैसे लर्न कर सकते या बोल सकते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या आना चाहिए दोस्तों, basic first, राइट ना। सो basic में आपको क्या आना चाहिए दोस्तों, basic में आपको आना चाहिए tense आना चाहिए, राइट। सेकंड आना चाहिए आपका voice, थर्ड आना चाहिए आपको preposition, ओके, और आपको फोर्थ में आना चाहिए आपको कंजंक्शन। कंजंक्शन मीन्स ये चार चीजें आपको इंग्लिश लिखने के लिए, इंग्लिश बोलने के लिए, ओके, English speaking के लिए आपको ये चार चीजें जरूरी है, tense, voice, preposition और कंजंक्शन। अगली वीडियोस में मैं आपको tense, voice, preposition और कंजंक्शन के बारे में डिटेल से एक अलग से मैं एक video बनाऊंगा, tense के ऊपर, voice के ऊपर, preposition के ऊपर और कंजंक्शन के ऊपर। उसके बाद आता है दोस्तों इंग्लिश पढ़ने के लिए दूसरी आसान चीज होती है आपको means own dictionary, own dictionary, right ना। सो दोस्तों ओन dictionary क्या होती है, अपनी खुद की dictionary क्या होती है, मतलब हमें अगर इंग्लिश, मतलब हमें अगर कोई चीजें होगी उसके इंग्लिश मीनिंग हमको पता नहीं होता है तो हम क्या देखते हैं दोस्तों, dictionary में जाके देखते हैं, राइट ना। तो मैं मेरा एक्सपीरियंस बताता हूँ, मैंने खुद का एक्सपीरियंस बताता हूँ आपको कि मैंने कैसे इंग्लिश सीखी है, राइट ना। तो अलग से एक ओन dictionary रखने आपको, उसमें दो टाइप के वर्ड्स होते हैं, जो वर्ड्स आपको मालूम होते हैं वो आपको लिखने नहीं है, जो वर्ड्स आपको मालूम नहीं होते वो वर्ड्स आपको अपनी ओन dictionary में लिखने पड़ते हैं, राइट ना। मीन जो शब्द आपको पता है उसका ज्यादा आपको मतलब उसका ज्यादा आपको थिंकिंग नहीं करना है, राइट ना। आपको ज्यादा मतलब उसके ऊपर, उसके ऊपर आपको ज्यादा, अ, सोचना नहीं है, राइट। जो चीज आपको पता नहीं है उसका मीनिंग आपको अपनी dictionary में लिखना है। फॉर एग्जाम्पल, ओके, अगर आप सो, अ, मतलब सुबह जागे होगे तो आपको पहली चीज क्या दिखेगी, दरवाजा। आपका दरवाजे को क्या बोलते हैं, आपको डूअर बोलते हैं, राइट ना, डूअर आप बोलते हैं। तो आपको उसको लिखने की जरूरत नहीं। आगे गए आपको क्या दिखी, कुर्सी, कुर्सी को क्या बोलते हैं आप, चेयर बोलते हैं, राइट ना। तो चेयर लिखने की जरूरत नहीं। आगे किचन में गए, आपने पेड़ लगा होगा, उधर एक पेड़ होगा, पुदीना का पेड़ होगा, ओके, तो आपको उसका मीनिंग मालूम नहीं है, उस पुदीना का ट्रीज का आपको मीनिंग मालूम नहीं है, तो उसको क्या बोलते हैं, dictionary में जाओगे आप तो उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, मिंट बोलते हैं। और वो शब्द आपको, वो वर्ड आपको अपनी dictionary में लिखना है दोस्तों, राइट ना। तो उसे बोलते हैं हम ओन dictionary दोस्तों। तीसरी चीज है आपका Self confidance दोस्तों।
क्या चीज है आपकी तीसरी? Self confidence. बहुत सारे लोग होते कि उनको बहुत नॉलेज होता है, राइट ना, बहुत मतलब नॉलेज होता है, वो फर्स्ट क्लास रहते, डिस्टिंक्शन में रहते, पर Self confidance की वजह उन्हें इंग्लिश बोलना नहीं आता, इंग्लिश उन्हें बोलना नहीं आता, राइट ना। तो Self confidance में आपको, ओके, Self confidance आपको बढ़ाने के लिए दो चीजें आपको करनी पड़ती है दोस्तों। पहली चीज रहती है Self confidance बनाने के लिए कि आप अपने जो दोस्त हो गए, क्लोज फ्रेंड्स हो गए, राइट ना, उसके सामने आप बोल सकते हैं कि यार फ्रेंड्स मुझे थोड़ा इंग्लिश बोलना है, तो मैं आपसे मतलब आप सिर्फ मेरा सुनो, मैं आपके सामने इंग्लिश बोलता हूँ, राइट ना, ओके। तो आप उनके सामने भी बोल सकते हैं क्योंकि आपके वो क्लोज कलीग्स हो गए, राइट। या अपने घर में एक सीधा आसान तरीका है Self confidance बढ़ाने का, मिरर होता है, मिरर के सामने आप खड़े रहिए, राइट ना, और मिरर के मिरर के सामने आप खड़े रहिए, मतलब मिरर के सामने आप खड़े रहकर आप बोल सकते हैं, उससे भी आप अपना Self confidance, राइट ना, बढ़ा सकते हैं। या फिर अपने अगर क्लोज फ्रेंड्स हो गए उनके साथ आप डिबेट कर सकते हैं, डिबेट कर सकते हैं इंग्लिश में, राइट ना। तो ऐसा आप अपना Self confidance बढ़ा सकते हो। और लास्ट चीज होती है दोस्तों आपकी, वो होती है एनवायरनमेंट, राइट ना। आपकी क्या चीज होती है लास्ट, एनवायरनमेंट, मतलब वातावरण, राइट ना, Atmosphere कैसा है आपके पास। तो दो आपको एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए कि उस एनवायरनमेंट में आपको ज्यादातर लोग इंग्लिश में बातें करते हुए देखना चाहिए आपको, राइट ना। फॉर एग्जाम्पल पहली चीज है एनवायरनमेंट के लिए इंस्टीट्यूट। अगर आपकी सिटी में कोई इंस्टीट्यूट होगा, उस इंस्टीट्यूट में सभी बच्चे इंग्लिश बोलते होंगे, राइट ना, तो उधर आपको कोई डिमोटिवेट नहीं करेगा, ये बाबा आपका ये गलत है, तुझे बोलना नहीं आता, ऐसा वैसा कोई बोल नहीं सकता, क्योंकि वहां पे सब लोग इंग्लिश सीखने के लिए आते हैं, राइट ना। वो एक एनवायरनमेंट आपको ओके सूट होगा। और दूसरा जो एनवायरनमेंट होगा कि जहाँ पे लोग ज्यादातर इंग्लिश बोलते हैं, जहाँ पे ज्यादातर लोग इंग्लिश बोलते होंगे, ऐसा एनवायरनमेंट आपको चूज करना है। सो दोस्तों बहुत आसान चीज मैंने आपको बताई कि इंग्लिश कैसे आपको सीख सकते हैं, means tense wise preposition conjunction, own dictionary, self confidence on environment. आगे के video में मैं आपको tense के ऊपर बताने वाला हूं दोस्तों।